नमस्कार दोस्तों, मध्य प्रदेश के सीधी जिले में हुए पेशाब कांड को लेकर भड़के चंद्रशेखर आजाद ने दिया बड़ा बयान। जी हां मित्रों, आपको पता होगा कि हाल ही में सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुआ है जो कि मध्य प्रदेश के सीधी जिले का है, जिसमें प्रवेश शुक्ला नाम का व्यक्ति एक आदिवासी दलित व्यक्ति के ऊपर पेशाब करता हुआ दिखाई दे रहा है। ये वीडियो वायरल होने के बाद आपको बता दें कि जग जाहिर हो गया कि इस देश में कितना जातिवाद और कितने कुंठित लोग आज रह रहे हैं, हैवानों की तरह जो जुल्म करते हैं। इसको लेकर चंद्रशेखर आजाद लिखते हैं कि निरंकुशता का नंगा नाच मध्य प्रदेश की पहचान बन गई है। सत्ता में स्थापित लोग देश भर में एससी, एसटी, ओबीसी और माइनॉरिटी के लोगों के साथ दरिंदगी का नंगा नाच कर रहे हैं और आए दिन अनेक राज्यों से बर्बरतापूर्ण कई तस्वीर सामने आ रही हैं, पर बुद्धिजीवी लोग भी आंखें मूंदे बैठे हैं। फिर भी हमारे बहुजन समाज के लोगों को यह बात समझ नहीं आ रही है। यह तो सच है कि देश में माइनॉरिटी पंद्रह प्रतिशत, मेजॉरिटी पिचासी प्रतिशत पर राज कर रही है और लगातार अत्याचार भी कर रही है। ये बात बोली है भीम आर्मी के प्रमुख चंद्रशेखर आजाद ने कहा कि हमारे लोगों को समझना चाहिए कि इस देश में किस तरीके से पंद्रह परसेंट लोग जो हैं पिचासी परसेंट बहुजन समाज पर अन्याय अत्याचार कर रहे हैं और मध्य प्रदेश की सरकार को भी सोचना चाहिए कि उनकी सरकार में किस तरीके से जातिवाद व्यवस्था का नंगा नाच चल रहा है। आप इस खबर पर क्या कहेंगे, इस पेशाब कांड पर क्या कहेंगे, कमेंट करके जरूर बताएं। मिलते हैं किसी अन्य खबर में, तब तक के लिए धन्यवाद।